इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Dubix-K Tablet एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल खून निकलना को रोकने के लिए किया जाता है। यह माहवारी के दौरान और सर्जरी के बाद खून निकलना को कम करने में मदद करता है। यह दर्द और इन्फ्लेमेशन यानी कि सूजन का कारण बनने वाले कुछ केमिकल मैसेंजर के स्त्रवण को ब्लॉक करके भी काम करता है। Dubix-K Tablet को नियमित रूप से हर दिन एक नियत समय पर भोजन के साथ लिया जाना चाहिए। डॉक्टर द्वारा निर्धारित शेड्यूल के अनुसार आपको नियमित रूप से समान अंतराल पर इसे लेना चाहिए। इसे रोज एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रहेगा। Dose और इलाज का समय इस बात पर निर्भर करेंगे कि आपका इलाज किस लिए किया जा रहा है। इस दवा को लेने के दौरान अपने डॉक्टर की सलाह का पालन करें। आपके मासिक धर्म के पहले दिन कॉम्बिनेशन लेने की सलाह दी जाती है क्योंकि इसे मासिक धर्म के पहले या बाद में लेने से कोई असर नहीं होगा। इससे मिचली आना, उल्टी, सीने में जलन, पेट में दर्द, भूख में कमी, सिर दर्द और बंद नाक जैसे साइड इफेक्ट हो सकते हैं। इससे डायरिया यानी कि दस्त हो सकता है। इसलिए इस दवा को लेते समय बहुत सारा तरल पदार्थ लेना बेहतर होता है क्योंकि इससे डिहाइड्रेशन की रोकथाम में मदद मिल सकती है। अगर आप तीन माहवारी के बाद भी खून निकलना में कोई बदलाव नहीं देखते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आपको कोई वेजाइनल खून निकलना या किडनी की बीमारी है तो इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आप गर्भवती हैं या गर्भधारण की योजना बनी रही हैं तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपको अपनी हेल्थ केयर टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि क्योंकि इस दवा से उनका असर प्रभावित हो सकता है या वे इसके असर को प्रभावित कर सकती हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।